नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियुक्ति का होगा यह साल, बनाई जा रही नियमावली, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि यह नियुक्ति का वर्ष है। सरकारी महकमे में नियमावली बनाई जा रही है। इसके तहत लोगों को सरकार का सहयोगी बनाने का काम किया जाएगा। कोरोना महामारी के चलते राज्य में विकास कार्य की रफ्तार धीमी पड़ गई थी। संक्रमण कम होते ही सरकार ने अब विकास कार्य में तेजी कर दिया है। सभी को विभिन्न प्रकार के रोजगार से जोड़कर बेरोजगारी को दूर करने की पहल सरकार ने शुरू कर दी है। सोरेन ने कहा कि सरकार पचास फीसदी के अनुदान पर पशुधन योजना, मुर्गी पालन, बतख पालन, बकरी पालन सहित अनुदान पर ट्रैक्टर, टेम्पू तथा अन्य योजना से लोगों को जोड़कर रोजगार देगी। सरकार ने निर्णय लिया है कि स्कूल में जो बच्चे पढ़ते हैं उन सभी बच्चों को हफ्ते में छः दिन अंडा खिलाया जाएगा। मौसम विभाग के अनुसार आज दिन में मौसम साफ रहेगा। वहीं रात के तापमान में एक डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की जा सकती है। इसके साथ ही आर्द्रता ज़्यादा होने के कारण ओस और हल्का कोहरा बनने की संभावना है। शाम के बाद लोगों को हल्की ठंड महसूस होगी। राज्य में पिछले दो तीन दिनों से बारिश नहीं होने के बाद भी मानसून के लौटने के बाद की स्थिति बेहतर है। राज्य में एक अक्टूबर से 25 अक्टूबर के बीच अपेक्षित बारिश से 60 प्रतिशत ज़्यादा बारिश दर्ज की गई है। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर का मॉडल प्रश्न पत्र जल्द होगा जारी। जैक मैट्रिक इंटर परीक्षा 2022 के प्रथम चरण की परीक्षा को लेकर एक साथ पाँच सेट मॉडल प्रश्न पत्र तैयार किए जाएंगे। इसके अलावा कक्षा नौ व ग्यारहवीं के बोर्ड परीक्षार्थियों के लिए दो सेट प्रश्न पत्र तैयार किए गए हैं। बता दें, मॉडल सेट प्रश्न पत्र इस सप्ताह जारी हो जाने की संभावना है। वर्ष 2022 की कक्षा नौ से बारहवीं तक की बोर्ड परीक्षा दो चरणों में ली जाएगी। पहले चरण की परीक्षा दिसंबर में होने की संभावना है। झारखंड सरकार कक्षा एक से बारहवीं तक के सभी विद्यार्थियों को देगी निःशुल्क पाठ्यपुस्तकें। राज्य सरकार अब कक्षा एक से बारहवीं तक के सभी विद्यार्थियों को निःशुल्क पाठ्यपुस्तकें उपलब्ध कराएगी। अगले शैक्षणिक सत्र वर्ष 2022-23 सत्र से सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बारहवीं कक्षा तक के सभी छात्र छात्राओं को पाठ्यपुस्तकें सरकार की ओर से दी जाएंगी। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसका प्रस्ताव तैयार किया है। कैबिनेट से स्वीकृति मिलने के बाद यह व्यवस्था लागू हो जाएगी। राज्य सरकार फिलहाल सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से आठ तक पढ़ने वाले सभी विद्यार्थियों को समग्र शिक्षा अभियान के तहत निःशुल्क पाठ्यपुस्तकें उपलब्ध कराती है।
संताल दौरे पर साहेबगंज पहुँचे सीएम हेमंत। संताल परगना के दो दिवसीय दौरे पर साहेबगंज पहुँचे सीएम hemant Soren ने 28 योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। वहीं विभिन्न योजनाओं के 120 लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण भी किया। इस दौरान सीएम श्री सोरेन ने कहा कि रोजगार सृजन सरकार की विशेष प्राथमिकता है। वहीं स्वरोजगार के लिए कई योजनाओं की शुरुआत की गई है। साहेबगंज जिला के बरहेट प्रखंड स्थित छोछी पंचायत स्थित हिस्सा खुट्टू मैदान में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सीएम hemant Soren ने कहा कि यह आपकी सरकार है, आपकी आकांक्षाओं, उम्मीदों और जरूरतों को ध्यान में रखकर योजनाएं बनाएं और उसे धरातल पर उतारने का काम किया जा रहा है। सिमडेगा हॉकी चैंपियनशिप के क्वार्टर फाइनल में झारखंड व पंजाब के बीच होगी भिड़ंत। सिमडेगा के एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में खेले जा रहे ग्यारहवीं जूनियर महिला हॉकी टूर्नामेंट का लीग मैच 25 अक्टूबर को समाप्त हो गया। बता दें 26 अक्टूबर से नॉकआउट टूर्नामेंट होगा। क्वार्टर फाइनल में झारखंड के अलावा हरियाणा, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, चंडीगढ़, ओडिशा और पंजाब हॉकी की टीम पहुँच चुकी है। 26 अक्टूबर को पहला quarter final match hockey Jharkhand और पंजाब के बीच सुबह सात बजे से खेला जाएगा। सरना धर्म कोड के मुद्दे पर झारखंड सरकार और भाजपा के बीच टकराव। भाजपा एसटी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष व सांसद समीर उरांव ने कहा है कि सरना धर्म कोड जारी करने की प्रक्रिया में कई जटिलताएँ हैं, इन्हें दूर कर समाधान निकाला जाएगा। इस मुद्दे पर झामुमो के लोग भ्रम फैला रहे हैं। जनजातीय समूह के संवैधानिक अधिकारों की रक्षा कैसे हो, उनका विकास कैसे हो, पलायन कैसे रुके और रोजगार मिले, इस पर बात होनी चाहिए। hemant Soren बयान तो जरूर देते हैं, लेकिन hemant Soren और शिबू सोरेन भी महादेव की उपासना करते हैं, इसलिए वे भी सनातनी हैं। श्री उरांव राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक के बाद रविवार को पत्रकारों से बात कर रहे थे। ट्रैफिक पुलिस को कुचलने वाले पिकअप वैन चालक का लाइसेंस होगा रद्द। अरगोड़ा चौक पर बीते रविवार को ड्यूटी के दौरान ट्रैफिक पुलिस धीरेन्द्र कुमार राय को कुचल देने के मामले में पुलिस जांच में जुट गई है। पुलिस अब इस वारदात को अंजाम देने वाले पिकअप वैन चालक राजू कुमार का ड्राइविंग लाइसेंस रद्द कराएगी। इसके लिए अरगोड़ा पुलिस की ओर से डीटीओ से अनुशंसा की जाएगी। जल्द ही पुलिस मामले में डीटीओ को पत्र भेजेगी। स्टेशन में पॉजिटिव मिले सभी लोग आरटीपीसीआर में निगेटिव। रांची के हटिया और रांची रेलवे स्टेशन में पिछले तीन चार दिनों से प्रतिदिन बड़ी संख्या में कोरोना के मरीज मिल रहे हैं। बता दें, सिविल सर्जन ने बताया कि 22, 23 और 24 अक्टूबर को स्टेशन में मिले सभी लोग कोरोना से निगेटिव हो चुके हैं। उन्होंने बताया कि जो लोग रैपिड एंटीजन टेस्ट में पॉजिटिव मिले थे उन सभी की आरटीपीसीआर जांच भी की गई थी, जिसमें वे निगेटिव हो चुके हैं।
झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 224 है। भारत में ग्यारह हज़ार आठ सौ सोलह नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख सत्तावन हज़ार चार सौ इकहत्तर है। साड़ी धोती खरीद में गड़बड़ी हुई तो नपेंगे पदाधिकारी। संताल परगना के दो दिवसीय दौरे पर गोड्डा पहुँचे सीएम Hemant Soren ने राजा भिट्ठा के पावर ग्रिड का उद्घाटन किया। वहीं चौहत्तर योजनाओं का शिलान्यास तथा आठ योजनाओं का उद्घाटन भी किया। इस दौरान सीएम श्री सोरेन ने कहा कि महिलाएँ हड़िया दारू बेचना छोड़कर स्वरोजगार से जुड़ रहे हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी योजना साड़ी, धोती व लुंगी की खरीदारी में गड़बड़ी करने पर कार्रवाई की भी बात कही। बता दें, मुख्यमंत्री ने गरीबों के लिए पाँच लाख ग्रीन राशन कार्ड बना कर दिए जाने की बात भी कही। उन्होंने साठ वर्ष से ऊपर के सभी दिव्यांग एवं विधवा को पेंशन योजना से जोड़े जाने की जानकारी दी। मुख्यमंत्री ने सोना सोबरम योजना की जानकारी में कहा कि साड़ी, धोती व लुंगी की खरीदारी में गड़बड़ी होने पर पदाधिकारी दंडित होंगे। पूरे राज्य में लगेंगे बिजली के प्रीपेड मीटर, नए सिरे से होगा सर्वे। पूरे राज्य के बिजली उपभोक्ताओं के भवनों में प्रीपेड मीटर लगाने के लिए नए सिरे से सर्वे शुरू होगा। केंद्र सरकार की नई योजना टोटेक्स मोड पर झारखंड में ऊर्जा का लेखा जोखा रखा जाएगा। इसके लिए केंद्र सरकार की योजना आरडीएसएस के अंतर्गत 250 करोड़ रुपए खर्च होंगे। यह प्रस्ताव ऊर्जा विकास निगम के निदेशक मंडल की सोमवार को हुई बैठक में मंजूर किया गया है। कृषि मेला के माध्यम से कृषकों को मिलेगी योजनाओं की जानकारी। राज्य के किसानों की आय बढ़ाने के लिए कृषि एवं पशुपालन विभाग कृषि मेला के जरिए योजनाओं की जानकारी पहुंचाएगी। केंद्र एवं राज्य संपोषित योजनाओं की संपूर्ण जानकारी उपलब्ध हो सके और वंचित किसान इन योजनाओं का हिस्सा बनने के लिए पूरे राज्य में सौ किसान मेला का आयोजन कोविड गाइडलाइन के मुताबिक किया जाएगा। बता दें, किसान मेला आयोजन में राज्य सरकार के पदाधिकारी कृषि से जुड़ी योजनाओं की जानकारी किसानों को देंगे। स्पीकर ने छात्र संसद में भाग ले रहे छात्रों को प्रोत्साहित किया। छात्र संसद 2021 में शामिल होने के लिए सोमवार से झारखंड विधानसभा के विधायी शोध संदर्भ एवं प्रशिक्षण कोषांग की ओर से ऑनलाइन प्रतियोगिता शुरू कर दी गई है। बता दें, झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने विधानसभा के स्टूडेंट से इस ऑनलाइन वेबिनार से जुड़कर छात्र एवं छात्राओं को प्रोत्साहित किया व उनका मनोबल बढ़ाया। झारखंड में विकास के लिए टीम झारखंड बनाए सरकार, सरजू राय। झारखंड के पूर्व मंत्री सह जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय ने सीएम Hemant Soren को राज्य में विकास के लिए टीम झारखंड बनाने की सलाह दी है। उन्होंने कहा कि झारखंड में एक सरकार हाथी उड़ा रही थी तो दूसरी सरकार हाथी पकड़कर बैठी है। वर्तमान सरकार की प्राथमिकताएँ व रुझान भी विकास के प्रति नहीं दिख रही।
शिकायत के बावजूद भ्रष्टाचार के मामलों में कार्रवाई नहीं करना भी गलत है। पूर्वी मंत्री श्री राय ने बातचीत में कहा कि राज्य सरकार को सुझाव दिया कि विकास के लिए सीएम श्री सोरेन टीम झारखंड बनाए, जिसमें मंत्री व अधिकारी भी रहेंगे। झारखंड में पूरी तरह स्पष्ट हो नियोजन व स्थानीय नीति। सरजू राय ने कहा है कि यह दुर्भाग्य है कि अलग झारखंड राज्य बनने के इक्कीस साल बाद भी नियोजन व स्थानीय नीति स्पष्ट नहीं है। 15 नवंबर 2000 तक बिहार के वर्तमान झारखंड राज्य के इलाके में रहने वाले सभी लोगों को स्थानीय माना जाना चाहिए। सभी को नियोजन नीति का भी लाभ मिलना चाहिए। उन्होंने कहा कि हेमंत सरकार ने वर्ष 2021 को नियुक्ति वर्ष घोषित किया है, लेकिन जितनी बहालियाँ हो रही है उससे अधिक लोग रिटायर हो रहे हैं। आउटसोर्स पर अधिकारियों व कर्मियों की बहाली की प्रथा बंद होनी चाहिए। इससे युवा वर्ग कुंठित व हताश हो रहा है। संक्रमित मरीज छूटा तो इंसिडेंट कमांडर होंगे सस्पेंड, रांची उपायुक्त। कोरोना के लगातार बढ़ते मामलों को देखते हुए एक ओर जहां रांची जिला प्रशासन कोविड 19 दिशा निर्देशों के अनुपालन को लेकर और सख्ती बरतेगा, वहीं दूसरी ओर एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन पर विशेष सतर्कता बरती जाएगी। इसे लेकर उपायुक्त छवि रंजन ने जिला कोविड टास्क फोर्स की बैठक में कहा कि संक्रमित मरीज छूटा तो इंसिडेंट कमांडर को सस्पेंड किया जाएगा। उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में मोराबादी मैदान में रोज सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए आने वाले लोगों के लिए वैक्सीनेशन कैंप लगेगा। यहां सुबह छः से दस बजे तक लोग टीका ले सकेंगे। कक्षा नौवीं व ग्यारहवीं बोर्ड की परीक्षा दो चरणों में ओएमआर सीट पर होगी। कक्षा नौवीं व ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा भी दो चरण में होगी। प्रथम चरण की परीक्षा नवंबर में लेने की बात कही गई थी, पर अब इन दोनों कक्षाओं की परीक्षा भी दिसंबर में होने की संभावना है। परीक्षा मैट्रिक व इंटर की परीक्षा के बाद ली जाएगी। बता दें, दोनों परीक्षा में सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ होंगे। अस्सी अंक की परीक्षा ली जाएगी। बीस अंकों का आंतरिक मूल्यांकन होगा। दोनों चरणों की परीक्षा चालीस चालीस अंक की होगी। ओबीसी महासम्मेलन में मंत्री आलमगीर ने बोले, सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देंगे। ओबीसी को जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण की मांग को लेकर हजारीबाग के बड़का गांव में ओबीसी महासम्मेलन का आयोजन हुआ। इसमें शामिल होते हुए ग्रामीण विकास विभाग झारखंड के मंत्री आलमगीर आलम ने राज्य में सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देकर ही दम लेने की बात कही। वहीं भाजपा पर जमकर निशाना साधा। मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि राज्य सरकार सत्ताईस फीसदी आरक्षण को लेकर गंभीर है। उन्होंने कहा कि हेमंत सरकार बनने के बाद कोविड काल में भी बेहतर कार्य हुआ है।
झारखंडी युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराना विशेष प्राथमिकता। सीएम श्री सोरेन ने कहा कि रोजगार सृजन सरकार की विशेष प्राथमिकता है। एक ओर सरकारी विभागों में नियुक्ति प्रक्रिया तेज की जा रही है तो दूसरी ओर स्वरोजगार के लिए कई योजनाएं बनाई गई है और उसका तेजी से क्रियान्वयन हो रहा है। राज्य सरकार बिरसा हरित ग्राम योजना, लीलाम्बर पीताम्बर जल समृद्धि योजना सहित पोटोहो खेल विकास योजना, फूलो झालनो आशीर्वाद योजना और मुख्यमंत्री पशुधन योजना जैसी कई कल्याणकारी योजनाएं सरकार ने शुरू की है। उन्होंने ग्रामीणों से कहा कि वे इन योजनाओं से जुड़े और पूरा लाभ उठाएं। हेमंत सरकार रोजगार व विकास के मुद्दे पर विफल, बाबूलाल मरांडी। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी सोमवार को चतरा पहुंचे। इस दौरान कार्यकर्ता ने भव्य स्वागत किया। कार्यकर्ता सम्मेलन में शिरकत करते हुए श्री मरांडी ने हेमंत सरकार पर जमकर प्रहार किया। उन्होंने कहा कि राज्य की हेमंत सरकार रोजगार व विकास के मुद्दे पर झारखंड वासियों को ठगने का सिर्फ काम किया है। श्री मरांडी ने कहा कि हेमंत सरकार का कार्यकाल दो साल बीत गया, चुनाव के वक्त किया गया एक भी वादा को पूरा नहीं किया गया। दीपावली और छठ पर्व को लेकर ट्रेनों में बढ़ने लगी भीड़। दीपावली और छठ पर्व पर ट्रेनों में भारी भीड़ चल रही है। कुछ दिनों से ट्रेनों की सभी सीटें फुल है। ट्रेनों में भीड़ रहने और सीटें फुल होने से कुछ दिनों से ट्रेनों में काफ़ी अफरा तफरी देखी जा रही है। वहीं तत्काल टिकट के लिए यात्री लंबे कतार लगाए टिकट काउंटर पर दिख रहे हैं। बता दें, दीपावली व छठ मनाने हर दिन हजारों यात्री ट्रेन से अपने अपने घर लौट रहे हैं। दल बदल मामले में हुई सुनवाई। झारखंड विधानसभा के स्पीकर कोर्ट में सोमवार को दल बदल मामले में सुनवाई हुई। हालांकि कागजी कोरम पूरा न होने के कारण बहस की नौबत नहीं आई और कुछ देर बाद ही स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने सुनवाई को अगली तारीख तक के लिए स्थगित कर दिया। बता दें, स्पीकर कोर्ट में हुई ऑनलाइन सुनवाई में वादी पक्ष के अधिवक्ताओं ने बताया कि उन्हें प्रतिवादी पक्ष की ओर से दाखिल जवाब नहीं मिला है। इन पर प्रतिवादी पक्ष के अधिवक्ता एसपी गाडोदिया ने बताया कि उन्होंने स्पीकर कोर्ट में जवाब दाखिल कर दिया है। स्पीकर ने जवाब की प्रतिवादी उपलब्ध कराने का निर्देश देते हुए सुनवाई अगले आदेश तक के लिए स्थगित कर दिया। चतरा में ए के सैंतालीस के साथ एरिया कमांडर समेत तीन उग्रवादी धराए। प्रतिबंधित टीएसपीसी उग्रवादियों के विरुद्ध चतरा पुलिस को सोमवार को बड़ी कामयाबी मिली है। लावालौंग थाना क्षेत्र से रीजनल कमांडर आक्रमण दस्ते का एरिया कमांडर श्रवण उरांव उर्फ हेमंत समेत तीन उग्रवादियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें, उग्रवादियों के पास से ए के सैंतालीस rifle, seven point six two M M का बीस चक्र कारतूस व विभिन्न कंपनियों के तीन मोबाइल फोन बरामद किए गए हैं।
अनगड़ा को इक्यावन सौ सत्तर कंबल मिले। एक सप्ताह में अनगड़ा प्रखंड की सभी पंचायतों में कंबल का वितरण शुरू कर दिया जाएगा। सोमवार को जिला प्रशासन की ओर से अनगड़ा प्रखंड को इक्यावन सौ सत्तर कंबल मुहैया कराया गया। बता दें, दो दिनों में कंबल अनगड़ा प्रखंड की सभी इक्कीस पंचायतों में भेज दिया जाएगा। बीडीओ उत्तम प्रसाद ने बताया कि इस बार समय पर विभाग द्वारा कंबल उपलब्ध करा दिया गया है। धन्यवाद।
आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।